तो यहां पे दद्दा लोग मेरे पती को चिला रहे हैं कि वाज आगे से अकेले हैं तो टमाटर पहले पकाना भी पड़ेगा तो गैस यह घर आ गया और मिले कुछ निला है सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भ्रह पहलाग मेरा नाम है पुमी और स्वागत आप सभी का हमारी यूटूब चैनल मिस्टर है मिसेच कुमाओनी ब्लोग मैं तो आगे में फिर से एक नए व्लोग के साथ और नए व्लोग के स्टार्टिंग कर रही हूं है मॉर्निंग के नौ बजे से तो अभी हमने नाशता वगेरा कल लिया है बाकी पाप अपने काम पे चलेगे और मॉम्मी भी उपल लखने आ लेने गये हैं तो और मुझे काम मिला है दुकान में जानेगा तो अब जाओंगी दुकान में तुम आगी हूं दुकान पर अब मैं थोड़ा बहुत दुकान की सफाई करती हूं क्योंकि सुबसे किसी ने खोला नी था अब सफाई रुफाई कर लेते हैं थोड़ा और यहां पर मेरे हज्मेंट जी भी तैयारो के आज चुके हैं और यह जा रहे आज घूमने कहा जा रहे अच्छा तुम तुम पी तो वार्न हो कहाता लेगन तुम आजओ नियूह मुर्टी क्या लओंगा थंडा थंडा में क्या पसंद करेगी मैं कुक मेरेंडा थंटाय क्यों लाओंगा एक फुल मॉम लीका हूंगा थिक हूं ओके लग दुन का सारा काम करने के बाद अभी में मस्त से धूप में बैठी हुई और धूप का अनन्द ले रही हूँ और यहां पर मिट्टू बाई साब आगे काई गया था तू तो यह और दीदी दद्दा सब जा रहे हैं बागे शर्प कुछ काम से और मैं घर पर ही हूँ क्यों मम्मी लोग के लिए खाना भी बनाना है इन लोग के तैयारी होगी है जाने की और यहां पर एक्ष्यू भी बैग कर रहे हैं तो यहां पर दद्दा लोग मेरे पती को चिला रहे हैं कि वाज आगे से अकेले हैं चल अब बाई बाई जल्दी आईए तो यह लोग तो चलेगे हैं बाकि अम्मा अकेले हैं घर पे मम्मी के आने तक और गोल्डी ने पिछे हल्ला लगा रखा है तो उसकी आवाज को इग्नॉर करना गोल्डी को भी ममी ने जंगल से आके हिमाने को भी बाद दिया है बाकि आजकल हम नहीं बाते हैं जब से यह भागी आज घर पे ममी पापा और मैं ही है तो अब मैं चलती हूँ खाना बनाने को और खाने में क्या बनाना है आज अभी तक सोचा है नहीं उपर जाके देखूंगी तो मैं दुकान से तो आगी हूँ और डिसाइड भी हो चुका है कि आज लंच में क्या बनेगा तो आज लंच में बनाना है मुझे खिचडी और मुझे बनानी है उड़त के डाल की खिचडी तो मैंने उसके लिए चावल और डाल दोने दो दो दिये हैं बाकि यहां पर टमाटर भी कार दी है और प्याज वगर हम कुछ डाल नहीं सकते तो मैं फटाफ़र से खिचडी बना लेती हूँ फिर मिलते हूँ आप से तो गाज मेरी खिचडी बन चुकी है और खिचडी के साथ में बना दियो आज भांकी चटनी तो उसमें मैं डालूंगी टमाटर तो टमाटर पहले पकाना भी पड़ेगा और यह है पूदीना तो भांकी चटनी और खिचडी के इतने टेस्ट यो देना क्या ही बताओं तो म में फटाफर से चटनी बना लेती हो फिर मिलती हो आपसे तो टमाटर पके ना कुछ ऐसा टाइप को हो गया है अब मैं इसके बाहर काई जो चिकलने से निकाल लोंगी और फिल इसे पीस लोंगी तो इस जार में मैंने भांग टमाटर और पोदीना डाल दिया है अब इसमें मैं हल्दी मिर्च बे डाल लेती हूं सबसे पहले मैं नमक डालोंगी फिर डालोंगी यह हल्दी और यह हैं धनिया पाउडर और थोड़े डालोंगी मैं लाल मिर्च अ और इतना में डालोंगे पकायावा नीबू इसे घर्म नीबू को ना पका के ऐसा बना जाता है तो ठंडी की वज़े से जम गया है तो गाइस हमने ना खानावाना खा लिया है क्योंकि चट्नी बनाने के बाद मेरा फॉन ओफ हो गेता फिर मैंने नीचे चार्ज में लगा देता उसके बाद मैं लेने आई नी अब मैंने बड़तन वगरे सम्मल लिया है अब है मेरी नहाने की बारी तो मैं आज पहली बार खाना खाके नहारी क्योंकि दिन में ओमा जाही हो रही है तो नहाने का मन भी हो रहा है तो नहा लेता है फिर मिलते आप से तो घड़ मैंने नह भी लिया है और मैं थोड़ा बहुत फंड़ा अरहा के तो हो वहाल्ज, वहादा फानी ब現在 मैंने कपड़े भी ढ़्या है मसीन Relations होने के लिए और यहां पर मैं बैठी हूँ क्योंकि बंदरों का आतंग बहुत जादा और बंदर आरे बार बार और सामने वाली छत में ना हल्दी सुखाने को डाला है क्योंकि आज कल यहां सब लोग हल्दी खोदने में लगे हैं सामके चार बज गिया और अभी तक यह लोग नहीं आये हैं बाकी में फिर से आगी हो दुकान पर तो सामने दुकान है और अभी धूब भी नहीं गिया है और मेरे साथ है गोल्डी गोल्डी आजा अभी सामके पांच बज चुके है और धूबना पूरी चलेगी है बाकी गोल अनलों का सा घुझा है और यह रहा मेरा विल्दी ना अनी ऊन्हें वाले हैं और मैं याप पहलोग दो पकड़दें वा और या देख कोन आया का कोन है कि कौन है प्योचां अ तो गोल्डी ने पैचाना है काट इनको काट सी वो से डोई रखे हैं कहों थे गोल्डी नो तो गोल्डी यह सा करता है गाड़ी पे स्क्रेच मारने के लिए और दीदी लोग आ चुके हैं तो गाज यह घर आगया और में ले कुछ नहीं लाएं जंडोगी अब बोलो तो गाज इस वीडियो को इतना ही रखता है आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई से लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए अमने दोस्तों की शाह जादे शेयर कीजिए मैं भूमी मिलते हूँ आपको जल्द एक नाई शो वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखें आई जयरे भूमी उत्राखंद क्या है